हिंदी के जाने माने डायरेक्टर संजय लीला भंसाली ने अपनी अपकमिंग फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी की शूटिंग पूरी कर ली है और वो इन दिनों इसे रिलीज करने का इंतजार कर रहे हैं। Aliya Bhatt स्टारर ये फिल्म कोरोना की वजह से अटक गई है, वरना ये अब तक दर्शकों के सामने होती। फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी के बाद संजय लीला भंसाली अपनी अगली फिल्म बैजू बावरा शुरू करेंगे, जिसको लेकर लंबे समय से चर्चाएं हो रही हैं। बैजू बावरा संजय लीला भंसाली का ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसमें वो Ranbeer Kapoor और Deepika Padukone को लेना चाहते थे। इन दोनों कलाकारों को संजय लीला भंसाली ने अप्रोच भी किया था, लेकिन इन्होंने बैजू बावरा में इंटरेस्ट नहीं दिखाया। इसके बाद संजय लीला भंसाली ने Ranveer Singh और Aliya Bhatt के साथ इस प्रोजेक्ट को शुरू करने का प्लान किया है। Ranveer Singh और Aliya Bhatt डायरेक्टर करण जौहर की रॉकी और रानी की प्रेम कहानी खत्म करते ही बैजू बावरा शुरू कर देंगे। इन दिनों ये दोनों कलाकार करण जौहर की एक रोम कॉम में व्यस्त हैं। फिल्म बैजू बावरा के लिए मेकर्स ने कमर कस ली है। गंगूबाई काठियावाड़ी के पोस्ट प्रोडक्शन के साथ साथ संजय लीला भंसाली फिल्म बैजू बावरा का प्री प्रोडक्शन शुरू कर चुके हैं। संजय लीला भंसाली बैजू बावरा 2022 के मध्य से शुरू करना चाहते हैं। वो एक बड़े स्टूडियो में बैजू बावरा का सेट लगाएंगे और एक बार में इस फिल्म को खत्म करेंगे। फिल्म में रणवीर और आलिया की एंट्री हो चुकी है। इन दोनों के अलावा संजय लीला भंसाली एक और अदाकारा को फिल्म के लिए साइन करेंगे ताकि उनकी स्टार कास्ट पूरी हो जाए। रिपोर्ट में बताया गया है कि संजय लीला भंसाली फिल्म बैजू बावरा को 7 से 8 महीने तक शूट करेंगे, जिसके लिए उनकी पूरी टीम ने कमर कस ली है। Ranbeer Kapoor ने फिल्मों में अपने करियर की शुरुआत संजय लीला भंसाली की फिल्म से ही की थी। वहीं Deepika Padukone भी संजय के साथ कुछ सफल फिल्में कर चुकी है। इसी कारण संजय लीला भंसाली इन्हीं दोनों को लेकर फिल्म करने का मन बना रहे थे, लेकिन दोनों के मना करने के बाद संजय लीला भंसाली को अपनी कास्टिंग में फेरबदल करना पड़ा और अब इस बिग बजट फिल्म में Ranveer Singh के साथ Aliya Bhatt नजर आएंगी। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।